नमस्कार दोस्तो देखो सीखो स्टेडी में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तो आज दोस्तो आज समान ग्यान का सेटर नंबर 14 लेके आ चुके हैं सभी प्रतियोगी परिछाओं के लिए इंपॉर्डेंट होगा कोई भी आप एक्जाम देने जा रहे हैं जो मारा स्रीज चला जा रहा है 100% इसमें से फसने के चांसिस हैं अगर आप कोश्चन का लेवल देखेंगे तो आपको खुदी पता चलेगा तो जो लिए देखें सबसे पहला नमर जो कोश्चन है 14 नमर सेट का अमबेडगर एलाइफ ये पुस्तक किसने लिखा है जिन लोगों को पता है कमेंट बॉक्स में बताते रहे हैं तो देखें तो करेंट का भी कोश्चन हम यहाँ पर आइड करते जा रहे हैं तो यहाँ प और मिशन जब आ जाएगा तो याद रखेंगे उनके जो लेखक हैं वो है धननजय धननजय खेर या फिर खीर आता है ठीक है तो यह है याद रखेगा एक और जो है कोश्चन बनता है क्या है यह अमबेडगर एलाइफ है उसमें जीवन और मिशन रहेगा क्या रहेगा यह कोशन बहुत इंपोर्टेंट है साथी साथ दोस्तो जो है ससी थरू दोारा दोस्तो जो है दग्रेट इंडियन नॉबेल पुस्तक जो है लिखी गई कब 1989 में नेक्ट बात करेंगे आईपील में किस टीम का हिस्सा रहते हुए अमबाती राइडू ने आईपील से सन्या सन्यास की घोशना कर दिया मतलब यह किस टीम में थे तो चिन्नाई सूपर किंग्स में थे दोस्तो चिन्नाई सूपर किंग्स में थे ठीक है और यह दोस्तो जो है अबाती जो है पूर्वा भारतिये क्रिकेट रह चुके हैं साथी साथ इंपोर्टेंट बात यह है अबाती गोस्टणा चेन्नाई सुपर किंग से किया है नेक्स्ट बात करेंगे पुर्वत्तर भारत की पहली पुर्वत्तर भारत की पुछा जा रहा है पुरा भारत की नहीं ठीक है पुर्वत्तर भारत की पहली दोस्तों जो है मई 2023 का करेंट है ठीक है याद रखिएगा C इसका रेड इंसर हो जाएगा वंदे भारत जो ट्रेन है सबसे पहले पहली जब बात करेगा पूरी भारत की जब पहली बात करेगा उसको याद के लिए जरूरी कोशन आ सकता है क्या है डेट? डेट है 15 फर्वरी को 15 फर्वरी 2019 को दोस्तों कहा से दिल्ली टू क्या है वारानसी जो है दिल्ली टू वारानसी चलाई गए थी याद रखिएगा वंदे भारत ट्रेन को ट्रेन 18 के नाम से भी जाना जाता है ये भी पॉइंट याद रखेंगे किया गया है वो अर्जुन राम मेगवाल जी को किया गया है इससे पहले कौन था कीरेन रेजजु जी थे ठीक है कीरेन रेजजु जी थे अब ये क्या हो गए है ये भी याद रखेंगे क्या हो गए अब अब हो गए है दोस्तो पृत्वी विज्यान मंत्रा ले इनको सौपा एवं नियाई मंत्री पूछेगा मई 2023 से पहले का तो किरन रिजुजुजी याद रखेंगे लेकिन अभी जो है करेंट का कोशन है अरजुन राम मेगवाल जी ठीक है चलिए नेक्स्ट बात करेंगे वंडे अंतराश्टिय क्रिकेट में 15 सतक पूरा करने वाले 15 सतक पूरा करने वाले तीसरे सबसे तेज क्रिकेटर कौन बने है तो तीसरे जो दोस्तों बने है वो आपके बने है शाही होप क्या नाम है साही होप जी बने है और ये दोस्तों जो है वेस्ट अडीज जो है उसके दोस्तों क्रिकेट टीम के विकेट कीपर और बल्लेबाज है ठीक है और एक देवसी अंतराश्टी अब में कप्तान भी है तो राइट एंसर इसका क्या हो जगा साई होप याद रखेगा 105 वी पारी में दोस्तों ये बना आए हैं ठीक है नेक्स्ट बात करेंगे निम्न देशों में से एक आसियान का सदस्य नहीं इन में से कौन सा है जो की आसियान का सदस्य नहीं है देखिए याद रखेगा आसियान A-S-E-A-N इसका फुल फॉर्म भी आता है तो लिख ली जगा Association of Southeast Asian Nations क्या ना मैं Association ठीक है एसे हो जाएगा Southeast Asian Nations हो जाएगा याद रखेगा और इसका जो सदस्य नहीं है वो है भारत इसके कौन कौन से सदस्य है तो दोस्तों जो है इसकी घोशना और स्थापना की बात क्या जाए तो 8 अगस्त 8 अगस्त 1967 1967 को दोस्तों हुई है Bangkok जोशना या फिर आसियान घोशना यसी को कहतने है इसापना हुआ है मुख्याल है जब पूचएगा तो Jakarta याद रखेगा मुख्याल है जब पूचएगा तो Jakarta याद रखेगे और 10 देस थे 10 देस है 10 थेस कौन कौन से है एक तो Brunoi है फिर उसके बाद उस तो कंबोडिया है याद रखेंगे आपका कंबोडिया है इंडोनेसिया है लाओस है मलेशिया है मियामार है फिलिपिन्स है सिंगापूर है थाइलेंड है वियत नाम है फिर से रिपीट कर दे रहा हूं जिनको लिखना लिख लिजे क्या है ब्रुनोई है कमबोडिया है, इंडोनेसिया है, लाओस है, मलेशिया है, मियामार है, फिलिपिन्स है, सिंगापूर है, थाइलेंड है, वियत नाम है, तो यह आपके 10 देश हैं, याद रखेगा, इसका एक आदर से वाक कह है, एक दिश्टी, एक पहचान और एक समुदा है, भारत इसका सद तुलू को दोस्तों, ओटन तुलू को कहते हैं, गरीबों का निर्थ, ठीक है, याद रखेंगे, C इसका रैड एंसर हो जाएगा, ठीक है, आप्शन नमबर में जो चाक्यार कुंत दिया है, कुंतु बोलते हैं इसको, यह एकल निर्थ है, और दोस्तों सोयम को सांप की तर यह सांप की तर इसको प्रस्तुत किया जाता है, चाक्यार कुंत पूछेगा तो, ठीक है, मोहिनी अट्टम आप जानते हैं, कई बार आचुका है, केरल का यह है, सास्त्री नित्य, ठीक है, और कोयाटिकली दोस्तों जो है, यह कोयाट्टम लिखा गया है, तो कोयाटिकली इसको पूर्षों और इस्तिरियों का दोस्तों यह प्रस्तुत किया जाता है, खुसी के मारे दोस्तों यह केरल में जब अच्छी फसल होती है, तो उस से रिलेटेड यह है, नेक्स्ट बात करेंगे, प्रसीद पूस्तक, ए बेटर इंडिया, ए बेटर वर्ल्ड, यह दोस् aları posis company के दोस्टो जो है in forces company के दोस्टो जो है यह संस्थापक है ठीक है and are near anti भारत में software company आप जानते हैं और ऑप्षन जो अजीम प्रेंजी हैं हैं यह Chris ब्रो के ब्रो के संस्थापक है और दोस्टो राजि उशिक्री जो लिखा हुआ है चैलेंज एंड स्टिटीज दोस्तो जो रिधिंक इंडियाज फॉरेंड पॉलिसी ये पुस्तक है इनकी इसी लिए उफशन में ये लिया गया है साथिशा दोस्तो जो है अजीम प्रिम जी का याद रखेगा विप्रो के संस्थापक है नेक्स्ट बात करेंगे यापर संतोस ट्रॉफी जो है किस खेल से समंदीत है तोक्तिं और आपका आपका मर्डेका कप, रोवर्स कप, ऋंतोस कप, डूरंड कप, यह सब फुटबाल से रिलेटेड हैं, अगर आप दोस्तों लिखना चाहते हैं, हाँकी का तो हाँकी का लिख लीजे, लेडी रतन ट्रोफी, इंडिया, स्वरी, इंदिरा गांधी गोल्ड कप, लेडी रतन ट्रोफी, इंदिरा गांधी गोल्ड कप, बेटन कप, आगा खाँ बहुत बार आचुका है, रंगा स्वामी कप, जो है बेगम रसूल कप, ये सब किसे हैं, ये होकी सर लेटेड है, ठीक कप हो गया रहिमतुल्ला कप हो गया थॉमस कप और आपके जो है कोनिका कप नारंग कप चड़ा कप यह सब बैडमिंडल से समंदित है ठीक है बॉस्केट बॉस्केट वाल का दोस्तों जो कप है वो है लॉरियो ब्रॉयन कप ठीक है चलिए नेक्स्ट बात करेंगे चिकित्सा दिवस दोस्तों मना जाता है याद रखेंगे यह दोस्तों मना जाता है 1 जुलाई को चिकित्सा दिवस दोस्तों ठीक है? 11 जूलाई जो option में दिया ये एके करके क्या है? जन संख्या बढ़ जाता है तो ऐसे करके मैंने याद trick में करवा रखा है ठीक है? वाचसपती पुरसकार दोस्तो क्यों दिया जाता है? किस चीस के लिए दिया जाता है? तो वाचस्पती पुरसकार दोस्तों जो है संस्कृत साहित्य में दिया जता है वाचस्पती बाती ऐसा है कि आपको लगेगा संस्कृत का सब्द है तो ऐसे आप याद कर सकते हैं और दिया जता है विडिला केके विडिला फांडेशन के द्वारा केके विडिला फांडेशन के द्वारा दोस्तों ये दिया जाता है और इसकी स्थापना दोस्तों वाचस्पति पुरस्कार का 1992 में दोस्तों ये की गई है ठीक है संस्कित में दिया जाता है साथी साथ जब भी साहित अकदमी आएगा याद रखेगा साहित अकदमी जब भी आता है तो 24 भासाओं में दिया जाता है साथी साथ दोस्तों ये 22 भासा दोस्तों जो हैं वो हमारे आठवी अनुसूचिक हैं और दो आपके राजस, थानिय और इंग्लिस और एड हैं संस्कित भासा के लिए साहित अकदमी प्रथम पुरस्कार मिल चुका है वो 1955 में दोस्तों मिल चुका है किसे मिला है लक्षमर सास्त्री जी को मिला हुआ है ठीक है याद रखेगा और साहित अकदमी जो है के अंतरगत ही बाल साहित पुरसकार और युवा पुरसकार दिया जाता है next बात करेंगे परदूशन में सुचकांक जो है SPM का पूर्ण रुपिया नी फूल फॉर्म बताना है SPM का जो फूल फॉर्म होता है दोस्तो वो आपसे पुछा जा रहा है तो होता है suspended particulate matter तो यहाँ पर option number जो B में दिया है suspended particulate matter इसका right answer हो जाएगा ठीक है इसमें क्या क्या चीज़ें related होती है देखिए दोस्तो वायू में जो ठोस धुएं और धूल के कणा है यह सब दोस्तो जो है फेफड़े को हनी पहुचाते है इसमें कुछ जो है नाम है जैसे की carbon monoxide carbon dioxide chloro fluorocarbon ओजो नादी दोस्तो जो है यह सब क्या है यह वायू पर दूसर के मुख्य कारक है दोस्तो अगर बात करेए प्रदूशन निवारक और नियंतरक यानि भारत में रास्टी यह परियावरण नीती जो है यह बनाता है पदुशन निवारक एमम नियंतरक ये अधिनियम लागू हुआ है कब हुआ है ये 26 मार्च को 26 मार्च को दोस्तो जो है आपका 1974 में 1974 में ठीक है याद रखें गया ये भी next बात करेंगे मानो परियावरण सम्मेलन 1972 कहां आयोजित हुआ तो ये कई बार एक्जाम में आचुका UPSI अधिकतर एक्जाम में ये कभी-कभी पूछ लिया जाता है तो जो हुआ था आपका जो सम्मेलन हुआ था इस टॉक हो में हुआ था मानो परियावरण सम्मेलन 1972 में हुआ था इस सम्मेलन में दोस्तो 119 देश सामिल रहे और देशों में दोस्तो क्या कहा इसमें प्रसीद सिधान्त को स्विकारा है उसका नाम है सिधान्त वो है एक ही पृत्वी ठीक है वन अर्थ कह सकते हैं इसको तो एक ही पृत्वी दोस्तो जो है ये मतलब इसको स्विकारा और इस सम्मेलन में दोस्तो जो है आप जानते हैं पांच जो ह परियावरण दिवस मनाय जाता है दोस्तों ठीक है और 1974 को दोस्तों ये शुरू किया गया था 1974 को ये स्टार्ट किया गया था ठीक है पेरी से जलवाई समझाता है जब पूछा जाएगा तो 2015 याद रखिएगा नेक्स्ट बात करेंगे राष्टी ये भौतिक प्रियोग साला कहां इस्तित है इसको आप कई से कोश्चन आते हैं जैसे देखिए भौतिक पूछेगा तो नई दिल्ली लगाएंगे ठीक है और जब रासायनिक पूछ दे यही पर भौतिक पर क्या लिख दे रासायनिक जब भौतिक लिख दे तो आप क्या करेंगे नई दिल्ली ठीक है क हां इस्तित है तो नई दिली इसका रेट एंसर हो जाएगा लेकिन जब रसायनिक पूछ दे तो याद रखेंगे पुने पुने पुना जो भी आप बोलते हो ठीक है पुने हो जाएगा और ध्यान दीजेगा जब पूछ दे भौत की रास्तिय या फिर भौत की अनुसंधान प्रियोग साला इसमें जब अनुसंधान लग जाए अनुसंधान लग जाए जब अनुसंधान इसमें लग जाए तो आप अहमदाबाद गुजरात करेंगे क्या हो जाए अहमदाबाद गुजरात और औसधी जब पूछा जाए औस दी एवं जो है विश तो ये लखनव याद रखेंगे और रास्तिय समुंद्र विज्ञान जब पूछा जाए तो संस्तान तो आप गोवापणजी याद रखेंगे तो कुछ जो इंपोर्टेंट है एक तो आप लखनव याद रखेंगे लखनव याद रखेंगे प्रियोग साला कहा है सित्तय अगर पूछ दिया जाए अगर यहीं पर रास्तिय जब आ जाएगा अनुसंधान भौतिक प्रियोग शाला आता है हम्दाबाद गुजरात करेंगे और और विश वाला आ जाएगा तो लखनव करेंगे समुद्र वाला आ जाएगा तो गौभ पढ़ जी कर देंगा गौभ नेस्ट बात करेंगे आंग सांग सुग की यह कहां की जो है मूल निवासी हैं तो याद रखेगा आंग नाम से पता चला है मियामार इसका राइड इंसर हो जाया क्या नाम है आंग सांग सुग की दोस्त इसमें लोक्तन्त की स्थाप्ला के लिए काफी संगर्स किया और इंपोर्टेंट यह है कि 1991 में इनको दोस्तों सांती का नोवल पुरसकार से सम्मानित किया गया याद रखेगा नोवल पुरसकार से सम्मानित है इसलिए पूछा जा रहा है चलिए नेक्स जो कोशन है हडपा सब्विता किस से सम्मानित है तो हडपा सब्विता जानते हैं इसको एक कते हैं का से यूगीन सब्विता क्या करते हैं का सी यूगीन सब्विता भी कहते हैं तो ए इसका रैड इंसर हो जाएगा बाकी तो बहुत चीज़े हैं हडपा के बार रखा है और भी आगे ले लेंगे नेक्स्ट बात करेंगे निंड में से बेमेल कौन है मतलब गलत कौन मिला हुआ है तो इसमें से दोस्तों जो गलत मिला हुआ है वो है आपका एका अंदोलन यह आपका क्या है यह 1921 से लेकर के 22 है अच्छा चलिए इसको बाद में बताएंगे पहले इलहाबाद की संदी यह सब दिया है बहुत इंपोर्टेंट है तो इलहाबाद की संदी जब आ जाए तो याद रखेंगे 12 अगस्त ठीक है लिखा हुआ है सत्रोस पैसट बिल्कुल सही है यह तो यहाँ पर बेमेल मैंने गलत वाला बताना था तो गलत आपका सी हो जाएगा लेकिन यह सब इंपोर्टेंट है इसलिए बता रहा हूँ यह हुआ था रॉबर्ट क्लाइव लिख लीजेगा रॉबर्ट क्लाइव और जो है मुगल समराड ठीक है साह आलम दुतिय साह आलम दुतिय सेकंड के बीच ठीक है कौनसा इलहाबाद की संदी अच्छा मंगलौर की संदी आदेंगे यह टीपू सुल्तान के बीच हुआ है टीपू सुल्तान का दोस्तो साथ हुआ है टीपू सुल्तान और British East India Company के साथ तो Britain कर दे रहा हूँ मैं ठीक है टीपू सुल्तान और Britain के साथ 11 March ठीक है अच्छा यहाँ पर आ जाते है Native Marriage Act Native Marriage Act क्यों important है तो दोस्तो यह जो है इसमें सबसे पहले बताए गया थे कि 14 साल से अगर छोटी लड़की है मतलब कन्या है तो इसके लिए मना किया गया था साधी के लिए ठीक है कन्याओं के बिवा के लिए ठीक है चलिए तो इसमें जो अब हमारा यह सब हमने बता दिया में यहापर एका अंदोलन दोस्तो जो है यह आपका दो अज्जा अरे 1921 लेकर के 22 है और किसानों दोारा दोस्तो यह चलाए गया था इसका नेतितों जो कियते वो है उनका नाम यह दखेगा मदारी पासी मदारी पासी ठीक है यह लगान और गैर कानूनी तरीके से खेत को चीन रहते अंग्रेज लोग तो उसके लिए यह था ठीक है नेटिव भी आपको बता दिया नेटिव वाला का एक और था कि जो भी साधी ओर थी बहु पतनी वाला प्रथा इसे भी समाप्त किया गया था यह यह राजनीती कैसे चलाना है फैसे का उतना वह सब नहीं है और दोस्तो यह इसमें बात किया जाए कि मौरे प्रशाशन का प्रमुक स्रोत जो बोला जाता है वो कोटिली के अर्थ सास्त को कहा जाता है साथ साथ इसमें भाग जो है ये याद रखेगा पूछा जाता है कितने भाग है तो भाग इसमें 15 हैं और उप भाग जो है उप भाग जो है वो दोस्तों इसके 180 हैं याद रखिएगा ठीक है भाग इसमें 15 हैं उप भाग दोस्तों जो है 180 हैं चानक क्या या फिर कौटिल जो भी कहिए इनको ये तच्छी सिला बिस्व विदाले में छात रेवम सिच्छक दोनों की भूमिका का निरवान किये हैं नेereal किस वर्स बाबर ने सुलतान इबराहीम लुदि को पानी पत की लड़ाई में पराजित की अहराया तो देखिए यहां पर हम कैसे एक ट्रिक से याद करते हैं 26 में पानी पिया 27 में क्या किया खाना खाया तो क्या हो जागा 26 में क्या हो जाया 1526 में पानी पत कया यूद क्यूंकि पानी पिया था और 27, 1527 में क्या जाए खाना खाया था यनिः खानवा का दियुद 17 मार्च को अपका 1527 में क्या हुआ था खानवा का दियुद राणासांगा कर था तो ऐसे हम याद कियें ट्रिक से फिर चांद पर गया, घर गया, ऐसे कर के फिर मर गया ऐसे करके याद घागरा चंदेरी ये सब याद कर वाय था तो बाद में ट्रिक देखेंगे पहले इसको समझी है ये सल जो सुल्तान इब्राहिम लोदी से जो है बाबर लड़ा था कब यहाँ पर गलत हो जाएगा ये 26 में और 27 में क्या हो जाएगा 27 में खानवा ह हो जाएगा ठीक है खानवा हो जाएगा इसमें राणा संगा के साथ दोस्तों देखिये इस बाबर के जीतने का जो तरीका है वो दोस्तों जो है तोप है अधिकतर चीजे जो है तुगलमा नीति आइका आता है या पदती तूलूगमा पदती ये क्या कहता है तोप इनके तोप चलाने वाले तुपाची तो उनका भी नाम कई बार एक्जाम में आता है एक तो मुस्तफा है मुस्तफा और दोस्तों एक उस्ताद अली ये लोग तोप से एक दम उड़ा दिया करते थे ठीक है तो अधिकतर जो है आप जानते हैं यहां के जो है सैनिक तलवार और वो बर्ची बाला तीर वाले थे नेक्स्ट बात करेंगे निम्न गुप्त साशक का कालानकरम निधार्द करना है मतलब कौन था फिर उसके बाद कौन था तो देखिए अगर आप गुप्त वन्स का अगर आप जानते हैं सापा क्या सुरू जिसने की आज है उनका नाम अगर जानते हैं तो आप इसी को तुरंट सौल्ब कर लेंगे ठीक है, उनका नाम है श्री गुप्त तो यह दोस्तो पहिला यहां पर श्री गुप्त ही होना चाहिए यानि options में जो होगा वो C वाला दिख रहा है कि option में 3 पे कौन है श्री गुप्त है तो याद रखेगा चलिए इसका सबका कालन करम बता देते हैं श्री गुप्त आता है इनका समय जब आता है 240 से लिखर के नीचे लिख दिरहों में 280 भी ठीक है उसके बाद दूसरा कौन है इसके बाद दूसरा जो आते है वो आपके आते है चंद गुप्त प्रथम तो चंद गुप्त आपका दिया ही है तो प्रथम दोस्तों यहाँ पर हो जगा तो आपका हो जगा क्या हो जगा यहाँ पर 319 319 से 35 ठीक है फिर उसके बाद दोस्तों आते है 75 याद रखेगा ठीक है फिर उसके बाद आते हैं राम गुप्त ठीक है तो ये आपका 375 हो जाएंगे 375 और फिर आपका सकंद गुप्त लास्ट में आते हैं यानि कि आपका 455 से 665 ठीक है पचपन आईए इस भी है सब तो सबसे पहले इसके अनुसार समंद गुप्त को मल जिए अटा दीजिए औप्शन में नहीं है तो सबसे पहले हम क्या लेंगे श्री गुप्त लेंगे यानि और तीन जहां पर ही होगा पहले में वही एंसर हो जाएगा फिर उसके बाद क्या हो जाएगा उसके बाद दूस्तों सत्रसो चौशट में बक्सर का जो यूद हुआ है इसके समय बंगाल का गवर्नर कौन था यह पूछा जा रहा है बहुत इंपॉर्टेंट कोशन है तो जो बंगाल का गवर्नर था दोस्तों वह था वेंसी टॉट कौन था वेंसी टॉट लिखा गया है ठीक है यह सत्रसो स्रका जो यूद हुआ ता याद रखेगा इसमें ब्रिटिस सेना की तरफ से जोग था वो बंगाल के शानरो ने क्या रा नाम था बादसा दोस्तों जो है आपके शाह आलंदूती है ये तीनों लोग लड़ेते और तीनों लोग जो है अंग्रेजों से पराजित हो गएते ठीक है इसके बाद उत्तर भारत पे अंग्रेजों का सासन माना जाता है या फिर कही आदिपत्ते होने लगा नेक्ष्ट बात करेंगे भारतिय रास्तिय कांग्रेज की पहली बैठक की सहर में हुई तो कई बार हमने इसको करार रखा है ये बंबई में हुई है कहां पर बंबई उस समय नाम था बंबई और 28 दिसंबर को दोस्तों जो है 1880 1880 इसमें दोस्तों पूछा गहाjal वो मेस चंद्रबनर जी वो मेस चंद्रबनर जी बहुत बार पूछा गया है वो मेस चंद्रबनर जी है ठीक है? याद रखेगा और इसमें 72 सदस्चेज के सबसे युवा अध्यक्ष पूछा जाए तो मौलाना अबुल कलाम आजाद ठीक है मौलाना अबुल कलाम आजाद याद रखेगा बहुत important है और दूसरा जो सम्मेलन हुआ इसी के एक साल बाद यानि 86 में और वो कहां हुआ कलकत्ता में ठीक है 1886 में दूसरा हुआ है ये दूसरे जो अदिवेशन हुआ है वो आपका इलहाबाद में हुआ है ठीक है और दोस्तों इसके जो अद्धेश थे वो जॉर्ज जूले थे अब प्रथम ये अंग्रेज अद्यक्स थे और सबसे ज़्यादा जो अद्यक्स पत्पे रहने वाली सॉनिया गांधी जी है नेच्ट बात करेंगे भूदान अंदोलन किसने स्टार्ट किया था किसने सुरू किया था तो जानते हैं इसमें जो में नाम आता है बिनोवा भावे crazी का इनको संत के नाम से भी जानते है संत बिनोवा भावे इन्होंने दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं क्या किया था भूदान अंदोला जो भी जिनके पास ज़्यादा जमीने थे उनसे आगरख किया गया था कि भूमी को दान करें ये दोस्तों आजादी के बाद भी ये चलता रहा ठीक है वेक्तिगत जब स्टार्ट हुआ था 17 अ ब्रमदत जी ये तीनों लोग जो है ग्रिफतार कर लिए गये थे ठीक है और जो नाम है आपका जैप्रकास नाराण जेपी नाराण जिनको कहते हैं ये 1942 में क्रांती के दोड़ान दोस्तों जो है 9 नॉमबर 1942 में हजारी बाग में जेल में अपने साथियों के साथ भाग करक और आजाद दस्ता का निर्माड कराया था इन्होंने क्या बनाया था आजाद दस्ता का निर्माड कराया था ठीक है और आप जानते हैं 1974 में दोस्तों जो है संपूर क्रांती जो है जैप्रकास नाराण द्वारा किया गया था ये भी याद रखिएगा उसी के बाद देखत बहुत बार एक्जाम में आ चुका है वारेन हेस्टिंग ठीक है इस्ट इंडिया कंपणी की स्थाबना पूछा जाए तो 1500 99 इस भी या ओप्शन में नहीं है तो 1600 ओप्शन में होगा ठीक है तो 1500 99 इस भी याद रखेगा ठीक है जो है रॉबर्ट क्लाइव ने दोस्तो भारत में अंग्रेजी राज्य इस्थाबित करने का श्रेय इनको दिया जता है रॉबर्ट क्लाइव को और रॉबर्ट क्लाइव जो ओप्शन में दिये हुए है इनने ने दोस्तो जो है बंगाल में स्थापना हुई है कहाँ पर कलकत्ता में ठीक है याद रखेंगे और जो 1599 वाला है उसमें मुगल सामराट जो है अकबर था नेक्स्ट बात करेंगे आजाद हिंद फौज का गठन कब हुआ तो आजाद हिंद फौज का जो गठन हुआ है वो एक सितंबर एक सितंबर आपका 1942 नाम जो है यहाद रखेंगे गलती मत करिएगा कैप्टण मोहन रखेंगे आजाद हिंद फौज का जो गठन हुआ है उसका गठन किसने किया है नाहो तब लगाय करिये ठीक है तो एक सितंबर 1942 यजाद रखेंगा ठीक है आजाद हिंद फोज के दोस्तों बंदी सेनिकों पर लाल किला मुकदमा दिल्ली केस दोस्तों नॉमबर 45 में चलाए गया याद रखिएगा कुछ important points हैं जैसे कि आपका आजाद हिंद फोज के अधिकारी पीके सहगल करनल गुरुदयाल धिलन एबं मेजर जो है सहन बाज खां इन पर दोस्तों मुकदमा चलाए गया ठीक है तो देखिए दोस्तों यह आपका सेट नंबर आपका 14 था समान लिगयान का आसा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास हमारा वीडियो पसंद आगा वीडियो को अधिक सदिक लाइक शेर कीजेगा और ऐसे ही प्रैक्टिसेट सॉल्व करने के लिए इस चैनल सब्सक्राइब करके बेल आगण का अन कर दीजे हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद तीज लाइक एन शेर धन्यवाद